हेलो स्टूडेंट्स, ये NCERT exercise page number 70 पे प्रॉब्लम नंबर 2.18 है, ठीक है। स्टेटमेंट में देखते हैं क्या कह रहे हैं। What is the energy in joules required to shift the electron of the hydrogen atom from the first Bohr orbit to the fifth Bohr orbit, ठीक है। हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट्स होती हैं, ठीक है, एंड hydrogen एटम है। इसमें पूछ रहे हैं कि अगर आपने जो फर्स्ट ऑर्बिट है उसमें से इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करना है फिफ्थ ऑर्बिट में, तो कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है in terms of joule required होगी, ठीक है। And the next question is what is the wavelength of the light emitted when the electron returns to the ground state, ठीक है। फिर क्या है कि एक्साइटेड स्टेट से जब इलेक्ट्रॉन जो है ground state पे रिटर्न करेगा तो वो कितने अमाउंट ऑफ wavelength, uh, लाइट जो है वो एमिट करता हुआ आएगा, आपने ये भी बताना है। डन। अब इन्होंने बताया क्या है, कहते थे ground state electron energy is minus two point eighteen into ten raise to power minus eleven ergs, ठीक है, कि आपके पास जो एनर्जी दी हुई है ground state की that is minus two point eighteen into ten raise to power minus eleven ergs दी हुई है, ठीक है। तो पहले हम एनर्जी देख लेते हैं। तो what we can say, the ground state energy equal to minus two point eighteen into ten raise to power minus eleven ergs, ठीक है। अब एनर्जी अर्ग में दी है, लेकिन हमें किस में चाहिए, हमें joules में चाहिए। तो डेफिनेटली हम क्या करेंगे, पहले हम वन अर्ग कितने joules के इक्विवेलेंट आता है वो देख लेंगे। One erg equal to ten raise to power minus seven joule के इक्विवेलेंट आता है। डन। तो ये हम कन्वर्ट कर लेंगे, minus two point eighteen into ten raise to power minus eleven into ten raise to power minus seven, ये जाउल हो जाएगा, ठीक है। अब दोनों पावर्स माइनस में है तो डेफिनेटली ये आपस में ऐड हो जाएंगी, eleven plus seven that is eighteen, so minus two point eighteen into ten raise to power minus eighteen joule आपके पास ground state एनर्जी जो है वो आ चुकी है। अब हमने फाइंड आउट क्या करना है कि कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो चाहिए है जब ground state से फिफ्थ ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जो है शिफ्ट होगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि इसमें जो, जो ई वन, अ, एनर्जी होगी ऑर्बिट वन में, उसको जब हम माइनस करेंगे ई फाइव एनर्जी में से, तो हमारे पास कित-, वो टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी आ जाएगी। So I can say delta E equal to E five minus E one हो जाएगा। डन। अब मैं इसको सॉल्व कर सकती हूँ, तो ऑब्वियस सी बात है हमारे पास जो एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, E subscript N equal to minus two point one eight into ten raise to power minus eleven by एन स्क्वायर जाउल आ गया। अब मुझे पता है कि एन स्क्वायर यहाँ पे क्या है, दैट इज ऑर्बिट। तो ऑब्वियसली अगर मैं, अ, इसको जो है डेल्टा ई की फॉर्म में लिखना चाहती हूँ तो मेरे पास ये क्या आ जाएगा, minus two point one eight into ten raise to power minus eighteen joule, ठीक है, N square one by N two two का स्क्वायर, ठीक है, minus one by N one का स्क्वायर आ गया। डन। अब आप इसमें वैल्यूज पुट कर सकते हो। यहाँ पे एन टू क्या है, एन टू हमारे पास fifth orbit है, एन वन क्या है, दैट इज फर्स्ट ऑर्बिट। तो अब वैल्यूज पुट कर दो, minus two point one eight into ten raise to power minus eighteen joule into one by twenty five, because five का स्क्वायर कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, सो माइनस वन हो गया क्योंकि वन का स्क्वायर जो है डेफिनेटली हमारे पास वन ही आता है। ओके, अब आप, अ, जब आपने एलसीएम लिया तो ऑब्वियसली बात है, अब one into, uh, twenty five that means twenty five हो गया। So I will take the LCM two point one eight into ten raise to power minus eighteen joule into LCM that is twenty five. Okay, twenty five divided by twenty five one, तो one into one that means one आ गया, minus twenty five divided by one twenty five, so twenty five into one that means twenty five. तो जब आपने, अ, वन को ट्वेंटी फाइव में से माइनस किया तो कितना आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया, एंड, अ, माइनस की टर्म बड़ी है तो डेफिनेटली माइनस ट्वेंटी फोर आपके पास इसका एलसीएम में आंसर आ जाएगा। So minus two point one eight into ten raise to power minus eighteen joule into minus twenty four by twenty five. अब माइनस के साइन के साथ माइनस का साइन कैंसिल हो गया, ठीक है। टू पॉइंट वन एट को जब आपने ट्वेंटी फोर के साथ मल्टीप्लाई किया तो you get fifty two point three two into ten raise to power minus eighteen joule divided by क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। डन। तो जब आपने ट्वेंटी फाइव को इस टर्म के साथ डिवाइड किया फिफ्टी टू पॉइंट थ्री टू के साथ, तो your final answer is two point zero nine two eight into ten raise to power minus eighteen joule, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गई, ये हमारे पास ये जो एनर्जी डिफरेंस है, मतलब कि डेल्टा ई की वैल्यू जो है वो आ गया। डन। अब हमने फाइंड आउट क्या करना है, हमने लैम्डा की वैल्यू मतलब wavelength जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो, अ, अब ये क्या कह रहे हैं कि when electron returns to the ground state, state, that means n की वैल्यू जो है कितनी होगी, 1 होगी। Now delta E equal to H C by lambda, ठीक है। एच हमारे पास क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट है, सी जो है वेलोसिटी ऑफ लाइट है, तो आप वैल्यूज लिख लो। H equal to Planck's constant 6.626 into ten raise to power minus thirty four, ठीक है, जाउल सेकंड आ गया। C is velocity of light 3 into ten raise to power eight metre per second. Delta E क्या है, जो हमने अभी एनर्जी डिफरेंस फाइंड आउट किया है। तो अब आप सारी वैल्यूज पुट कर सकते हो। तो लैम्डा हमने फाइंड आउट करना है, तो I will take lambda on left side and lambda इस साइड क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, so it is H C by delta E आ गया, ठीक है। अब आप सारी वैल्यूज पुट कर दो, तो lambda equal to 6.626 into ten raise to power minus thirty four joule second into अब वेलोसिटी ऑफ लाइट भी साथ में मल्टीप्लाई कर दो, 3 into ten raise to power eight metre per second. अब डिवाइडेड बाय हमने डेल्टा ई करना, तो डेल्टा ई कितना निकाला हमने, 2.09, अ, यहाँ पे 8 है तो डेफिनेटली मैं इसको एक बढ़ा के लिख सकती हूँ, तो 93 हो जाएगा into ten raise to power minus eighteen joule. अब जाउल के साथ जाउल मैंने कैंसिल कर दिया, सेकंड के साथ सेकंड इनवर्स कैंसिल कर दिया, तो हमारे पास यूनिट क्या रह गए, सिर्फ मीटर रह गए। अब, अ, 6.626 को जब मैंने 3 के साथ मल्टीप्लाई किया तो आई गेट 19.878, अ, इंटू सारी पावर्स इकट्ठी कर सकती हूँ, so definitely ten raise to power minus thirty four plus eight, या माइनस का, अ, 18 है डिनोमिनेटर में तो डेफिनेटली न्यूमरेटर में जाके ये प्लस का 18 हो जाएगा, सो प्लस 18, और यूनिट क्या रह गया, सिर्फ मीटर रह गया, डिवाइडेड बाय 2.093, ठीक है। जब मैंने, अ, 18 को 8 में प्लस किया तो आई गेट 26, 26 को जब मैंने 34 में से माइनस किया तो the answer is ten raise to power minus eight metre. जब मैंने 19.878 को डिवाइड किया 2.093 के साथ तो अप्रॉक्सीमेटली आई गेट आंसर 9.497, ठीक है। अब क्या मैं ये डेसिमल जो है यहाँ पे शिफ्ट कर सकती हूँ, तो ये क्या आ जाएगा, 949 है, यहाँ पे 7 है, मोर देन 5 है तो डेफिनेटली एक बढ़ा के लिख सकती हूँ, तो ये 950 into ten raise to power minus two हो जाएगा, ठीक है, into ten raise to power minus eight metre. दोनों पावर्स माइनस में है तो ये ऐड हो जाएंगी, so it is 950 into ten raise to power minus ten metre. Approximately 1 ångström किसके इक्विवेलेंट आता है, ten raise to power minus ten metre के, ठीक है। तो it is 950 ångström, that is your final answer.